मैं हूं हीना और वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। क्या आपको भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पा रही? महंगे महंगे इलाज करके आप परेशान हो गए हैं, आस पड़ोस वाले और घर वालों ने आपको परेशान कर दिया है प्रेगनेंसी कंसीव ना करने की वजह से। आईयूआई आईवीएफ जैसे महंगे महंगे ट्रीटमेंट भी आपके फेल हो चुके हैं, या आप उतने स्टेबल नहीं हैं कंसीव करने के लिए कि आप इतने महंगे ट्रीटमेंट करा सके, तो आपकी आज ये सोच बदलने वाली है, क्योंकि आपके साथ एक ऐसी टेस्टमनी मैं शेयर करने वाली हूँ जो आपने यूट्यूब पे कभी नहीं सुनी होगी। ये टेस्टमनी सुन के आपके रोंगटे खड़े होने वाले हैं, क्योंकि पेशेंट ने शादी के आठ साल बाद आईयूआई आईवीएफ फेल होने के बाद प्रेगनेंसी नेचुरल तरीके से कंसीव की है। जी हाँ, मेरी पेशेंट का नाम है शीतल बेन, जो गुजरात की रहने वाली है। इनकी शादी को पूरे आठ साल हो गए थे। बच्चा कंसीव ना होने की वजह से इन्होंने एक बार लैप्रोस्कोपी, हिस्ट्रोस्कोपी भी कराई। इनको लो एमएच का प्रॉब्लम था, काफ़ी लो एमएच था इनका 0.4, और इनकी एग क्वालिटी इतनी ख़राब थी कि इनका आईवीएफ भी फेल हो गया। तीन बार आईयूआई भी सक्सेस नहीं रहा। डॉक्टर ने इनको सलाह दी कि आईवीएफ अब डोनर एग के साथ मुमकिन है। डोनर एग के थ्रू आईवीएफ हुआ और शीतल बेन को प्रेगनेंसी कंसीव हुई और नौ महीने बाद इन्होंने एक प्यारी सी बेबी गर्ल को जन्म दिया। लेकिन उनके मन में फिर से PREGNANT होने की एक चाह थी, क्योंकि वो यूट्यूब पे मेरे चैनल देखती थी और काफ़ी टेस्टमनी सुनती थी कि किसी ने 40 साल में कंसीव कर लिया, किसी ने लो एमएच में प्रेगनेंसी कंसीव कर ली, किसी ने 45 में प्रेगनेंसी कंसीव की। तो शीतल बेन के मन में भी एक भाव जागी कि मैं भी प्रेगनेंसी ट्राई करके देखती हूँ। 28 जून को शीतल बहन की मुझसे बात हुई थी और ये सारा केस बताने के बाद शीतल बहन ने मुझे एक चीज़ पूछी, क्या मैं प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हूँ, क्योंकि मेरा आईवीएफ पहले हो चुका है जो कि फेल रहा, हिस्ट्रोस्कोपी लैप्रोस्कोपी भी हो चुकी है, तीन बार आईयूआई भी फेल हो चुका है, आईवीएफ भी डोनर एग से मैंने करवाया जिसमें मुझे सफलता मिली, यानी मेरे अंडे कुछ काम के नहीं हैं। ये केस हमारे लिए भी काफ़ी चैलेंजिंग था और हमें भी काफ़ी ज़्यादा उम्मीद थी पेशेंट के साथ कि वो कंसीव करेंगी, लेकिन जब ऐसे क्रिटिकल केसेस आते हैं और इतने चैलेंजेस के साथ में आते हैं तो हमें भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन हमें नहीं पता था कि ये मेहनत का फल बहुत जल्दी मिलने वाला है। शीतल बहन को मैंने ट्रीटमेंट दिया ओनली टू मंथ का and luckily she conceived only in one month. Fertility kit हमने दिया था इनको, जिसके अंदर मैंने शीतल बहन को ova health, fertility tea, ovulation booster, fennel water, black raisin water, हस्बैंड को शोभांजना, जीव पुष्टि और वाइफ को हार्मोन ब्लेंड दिया था। साथ ही में कुछ योगा आसन जैसे कपाल भारती, अनुलोम विलोम, चक्की चलासन, बाल आसन, साथ ही में अच्छी डाइट भी बना के दी। लेकिन यकीन नहीं था कि इतने क्रिटिकल केस में जहां किसी फीमेल को डोनर एग के साथ आईवीएफ में प्रेगनेंसी पॉसिबल हो पाई, आठ साल में कभी नेचुरल कंसीव नहीं किया, वो कंसीव कर पाएंगी इतनी जल्दी। एंड ओनली वन मंथ के ट्रीटमेंट में ही शीतल बहन ने मुझे गुड न्यूज़ सुना दी कि मैंने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली और डॉक्टर ने भी कंफर्म कर दिया है, यस I am pregnant. ये सुन के हमें काफ़ी खुशी हुई कि हमने इतना क्रिटिकल केस सॉल्व कर दिया। मैं आपके लिए भी यही उम्मीद करती हूँ कि आपके भी क्रिटिकल केसेस को मैं सॉल्व कर पाऊँ। अब तक हमने चार लाख से भी ऊपर महिलाओं को नेचुरल प्रेगनेंसी कंसीव करवाई है विथ नेचुरल होम रेमेडीज़ और फर्टिलिटी किट के साथ। फर्टिलिटी किट के बारे में बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चंस पूछते हैं, इवन बहुत से यूट्यूबर्स ने भी इसके ऊपर वीडियो बनाए हैं जो ऑलरेडी हमसे कंसल्ट कर चुके हैं या फर्टिलिटी किट को परचेस कर चुके हैं। तो fertility kit only under consultation दी जाती है पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री को देखते हुए। तो इसको लेने के लिए आपको पहले कंसल्ट करना पड़ता है। कंसल्टेशन का प्रोसीजर तो काफ़ी आसान है, जिसके लिए हमने आपको पहले भी बताया है nine three two six double four three double zero one ये हमारा ऑफिशियल नंबर है। इस पर आपको व्हाट्सएप करना है और मेरी टीम आपको आगे की डिटेल्स दे। साथ ही में आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो पूरे देश भर से आप हमसे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और बात कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट के दौरान ही आपको फर्टिलिटी किट भी दी जाती है और आपको डाइट प्लान भी दिया जाता है। ये ट्रीटमेंट टू मंथ के लिए आपको प्रिस्क्राइब किया जाता है, लेकिन बहुत से पेशेंट ट्वेंटी डेज़ में, वन मंथ में और टू मंथ में नेचुरल कंसीव कर लेते हैं। देखिए, हर एक का केस अलग होता है। अगर आप एक से दो महीने में कंसीव नहीं कर पाते तो निराश मत होइए, नेचुरल तरीके से ट्राई करते रहिए पॉजिटिविटी के साथ, क्योंकि आपको भी एक ना एक दिन ज़रूर सफलता मिलेगी। जब चार लाख महिलाएं नेचुरल कंसीव कर सकती हैं तो आप क्यों नहीं कंसीव कर सकते? ये भाव आप अपने मन में ज़रूर लेकर आए और उम्मीद के साथ ट्रीटमेंट फॉलो करें। मैं ऐसा नहीं कहती कि आपको मेरे ही ट्रीटमेंट से कंसीव होगा। आप कोई भी ट्रीटमेंट फॉलो करते हैं तो उसको एक उम्मीद के साथ और एक पॉजिटिविटी के साथ ट्राई कीजिए। जैसे मैंने आपको बताया, शीतल बहन का केस काफ़ी क्रिटिकल था, लेकिन उन्होंने मुझ पर ट्रस्ट रखा और जो मैंने उनको चीज़ें प्रिस्क्राइब की उसको फुल ट्रस्ट के साथ फॉलो किया, जिसका रिजल्ट ओनली वन मंथ के अंदर उनको मिल गया। फर्टिलिटी किट के अंदर मैंने उनको क्या-क्या चीज़ें रेकमेंड की थी वो भी मैंने आपको बताई। मैं आपको यहाँ पे शीतल बहन का व्हाट्सअप स्क्रीनशॉट भी लगा रही हूँ जो आप देख सकते हैं। आने वाले दिनों में पूरे नौ महीने कंप्लीट होने के बाद शीतल बहन को क्या हुआ, बेबी गर्ल या बॉय, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये टेस्टिमनी सुनकर आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और ये टेस्टिमनी से क्या आपकी भी उम्मीद जागी है वो भी मुझे नीचे ज़रूर कमेंट करिए।
बहुत से लोगों के ये भी क्वेश्चंस होते हैं कि अगर हम आपको कंसल्ट करना चाहते हैं तो क्या-क्या रिपोर्ट्स की रिक्वायरमेंट है। तो मैं आपको बता दूं, आपको कोई रिपोर्ट्स करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आप कंसल्ट करते हैं, आपके पास जो भी पुरानी रिपोर्ट है आप उसी के साथ कंसल्ट कर सकते हैं। और जब हम आपको कंसल्ट करते हैं तो हम आपको कोई न्यू रिपोर्ट करवाने नहीं देते, क्योंकि रिपोर्टिंग के ऊपर सबसे ज़्यादा खर्चा होता है। तो हम कोशिश करते हैं कि पेशेंट का जितना कम खर्चा हो सके हम उसको कम खर्चे में ही कंसीव करवा पाए। अगर बहुत ज़्यादा ट्राई करने के बाद भी आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं और काफ़ी पुरानी रिपोर्ट है आपकी, 3-4 साल पुरानी है, 2 साल पुरानी है, तो ही हम पहले 2 महीने का ट्रीटमेंट देने के बाद ही रिपोर्ट्स को सजेस्ट करते हैं। तो आपको अपने मन से कोई रिपोर्ट नहीं करवानी है, आपको अगर कंसल्ट करना है तो आप पुरानी रिपोर्ट्स के साथ भी कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में विथ अनदर न्यू टेस्टिमनी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and God bless you. I hope आप लोग भी जल्दी ही मुझे अपनी टेस्टिमनीज कमेंट के द्वारा शेयर करें।